कि सभी आंगन बारी बहनों को मेरा नमस्कार तो जैसा कि आज हम एक नए टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं कि अनप्राशन दिवस का एंट्री हम लोग अपने रेश्टर में कैसे करेंगे और इस अनप्राशन दिवस के दोरान हमें कौन-कौन सी बाते अपने आपको पुरी जनकारी बताएंगे कि आप लोग अपने रेश्टर में कैसे अनप्राशन दिवस की एंट्री लिखेंगे साथी साथ यहां पर हमने जो अनप्राशन दिवस में मुख्यब बाते हैं उसको बताने के लिए यहां पर हमने कुछ पॉइंट्स लिखे हैं उसके बारे में भी बताएंगे कि क्या क्या पॉइंट्स समझाने होते हैं प्राशन दिवस के दवरान तो वीडियो में आप लोग बने रहिए वीडियो को आप लोग सुरू से लेके लाश तक जरूर देखिएगा तो चलिए सुरू करते हैं आज की ये वीडियो और जैसे कि हमन आप लोग पिसला वीडियो नहीं देखे हैं तो मैं इसका लिंक आपको यहाँ पर आई बटन में दे दूँगा और डिस्क्रेश्वन बॉक्स में दे दूँगा जहां से आप लोग गुद्भराई दिवस कैसे लिखते हैं इसके बारे में आप लोग जानकारी ले सकते हैं तो चलिए हम आज अनपराशन दिवस की एंट्री कैसे लिखने हैं अपने रेइस्टर में उसके बारे में आपको इस्टे बाई इस्टे बताते हैं वीडियो आप सभी आगंबारी बहनों को पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा चैनल को अभी तक आपने सब्सक अनपराशन दिवस मनाते हैं लगभग लगभग सभी जगहों पे 19 तारी को अनपराशन दिवस हर एक महिना मनाये जाता है और उसके बाद यहाँ पे आपको दिन लिखना है कि कौनसे दिन को आप लोग अनपराशन दिवस कर रहे हैं को आंगनवारी का नाम आपको लिखना है केंदर संख्या आपको यहां पे लिख देना है फिर आपको यहां पे लिखना है पर यानि की केंदर संख्या पर छे माह से उपर वाले बच्चों एवं उनके माता पिता को बुलाया गया साथ ही साथ माह से दो वर्ष के लभार्थी को भी बुलाया गया तो इस अनपराशन करते हैं यानि मुझ जूठी हम लोग भुजपूरी भासा में बोलते हैं तो उसको हम लोग यहां पे उनका जो अनप्रासंद दिवस की जो जनकारी है उसके बारे में बताते हैं और जो साथ माह से दो अर्श के बच्चे हैं उनके भी माता-पिता को बुलाते हैं कि आपको इ इसके बाद पूरक पुसहार के परदर्शनी में अनप्रासन की परकिरिया सुरू की गई जैसे कि पूरक पुसहार का जो हम लोग वहां पे ठाली में सारा चीज समगरी रखते हैं हरी साग सब्जिया वगरा सभी चीज उसको परदर्शनी दिखाते हुई हम लोगों ने उस इसके लाब के बारे में बताया गया तो जो हम लोग परदर्शनी में रखे हैं जो समगरी और जो बच्चों के पौश्टि के लिए क्या-क्या जरूरी होती है इसके लिए हम लोग जो भी वहां पे लाभूख है और जो लभार्थी हैं उनको हम लोग इसके बारे में उसकी चर्चा करते हैं उसके लाब के बारे में बताते हैं यह सारी डिटियल्स आपको यहाँ लिखनी है और अनपरासन हे तुँ बच्चो के लिए हलवा बनाया गया और कटोड़ी में हलवा लेकर चम्मच से खिलाए गया जैसे कि उस दिन हम लोग हलवा बनाते हैं और बच्चो क खिलाया, उसके बाद उस कटोडी चमच को लभार्थी को दे दिया गया, जैसे कि जिस लभार्थी को हम लोग आगनवारी केंद्र पर बुलाते हैं अनपराशन के लिए, तो उनको वो कटोडी चमच भी दे देते हैं, फिर उसके बाद यहां पर हम करमांग लिखते हैं कि अन अनपराशन कराया, अगर एक बच्चे का हम अनपराशन कराते हैं, तो एक बच्चे का यहां पर इंट्री कर देंगे, दो बच्चे अगर उस दिन अनपराशन करते हैं, तो इस परकार से हम लोग जीतेने भी बच्चों का अनपराशन उस दिन करेंगे, एक, दो, तीन, जो भी बच्चे हैं तो उनका यहाँ पे नाम लिख देंगे उसके बाद अभिभाव का नाम लिख देंगे यानि उनके पिता जी का नाम यहाँ पे लिख देंगे फिर उसके बाद यहाँ पे जनमतिति डाल देंगे जो बच्चों की जनमतिति है उसके बाद उस बच्चे का उम् परात्त किया तो उनका यहां पर हस्ताक्षर करा देंगे फिर यहां पर जितने भी अलग से जो लभार्थी आये हुए हैं साथ मेने से लेके दो वर्स के जो भी बच्चों के लभार्थी आये हैं तो उनका भी यहां पर हम लोग जितने भी आये हैं उनका यहां पर सिगनेचर हम लोग करा सकते हैं फिर उसके बाद सेवी का सहाईका का अपना यहाँ पर हस्ताक्षर रहेगा सेवी का अपना हस्ताक्षर करेगी सहाईका अपना यहाँ पर हस्ताक्षर कर देगी इस परकार से हम लोग इस अनपराशन दिवस की इंट्री अपने रेइस्टर में कर सकते हैं अब चलिए हम आपको दिखाते हैं कि जो अनपराशन दिवस के दवरान जो मुख्यब बाते हैं वो जो बच्चों के माता-पिता वहाँ पर उपसित होते हैं उनको क्या समझाते हैं कैसे समझाते हैं अब हम इसके बारे में बात करने वाले हैं वीडियो आप सभी आगनबाडी बहनों को पसंद आ रहे हो तो आप लोग ज्यादा से ज्यादा लाइक किजिए क्योंकि हमने आपके लिए इतना सारा कुछ लिखा है समझाने के लिए जिससे की आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाए तो देखिए अब अनपराशन दिवस के दवरान हम लोग जो परमूख संदेश हैं जो मताओं को देते हैं कि जो बच्चे हैं छे माँ से जब उपर हो जाते हैं उनको कौन सा आहार सामिल करना होता है जिसे की बच्चों की ग्रोथ अच्छी हो तो जैकि यहाँ पे हम कुछ पॉइंट लिखे हैं पहला है सिसु की उम्र छो मा हो जाने के बाद केवल अस्तान पान उसकी पोषन संबंधी जरूरूतों को पूरा करने के लिए परयात नहीं है जैसे की जो बच्चे छे मा से उपर हो जाते हैं तो उनको अस्तान पान के आलावा उनको उपरी ठोस अहार देना भी शुरू कर यह बाते आप लोग को समझानी है अनपरासन के दोड़ान दूसरा है नरम पूरा पक्का हुआ और मसले हुए अहार से शुरूआत करें याद रहे तरल या पानी जैसा खाना जैसे की दाल या चावल का पानी न दे और जैसे की जैसे जैसे सीसु खाने लगे उसके अहार को निरंतर गारहा और ठोस बनाते जाएं जैसे सीसु को भूख लगती है वो खाने लगता है तो उसके अहार को थोरा थोरा गारहा करके और उसको ठोस बनाते जाएं और उसको खिलाते जाएं ठीक है उसके बाद यहाँ पे तीसरा पॉइंट है सीसु के लिए पौश्टिक अ फाल, तेल, या घी, दूद, मलाई के साथ और दही, तो ये सब जो पौश्ट्री का हार है, बच्चों को खिलाने चाहिए, ताकि जो बच्चों का मांसिक व्रिधी हो, तो वो असानी से हो सके, उसके बाद जो मांसहारी परिवार वाले लोग हैं, जैसे कि जिनके घर में मांस मांसहारी परिवार है, उनके घर में मांसहारी भोजन बनता है, तो वो अपने घर में अच्छे से पकाया हुआ, और उसको मसल कर मांसहारी आहार दे सकते हैं, साथी साथ अंडे भी बच्चों को दे सकते हैं, और इस आयू के सिसुओं के लिए, विकास के लिए ये सभी बच्चों को मास मचली अंडा वगरा नहीं देते हैं और जैसे कि कई कई ऐसे परिवार है जो मांसहारी चीजे नहीं खाते हैं तो वो अपने बच्चों को सारी चीजे नहीं दे पाते हैं तो इसमें ये लोग परहेज करते हैं तो ऐसी कोई बात नहीं है जो नहीं खाते हैं उनके लिए कोई दिकत नहीं है लेकिन जो लोग मंसहारी परिवार से हैं वो इस परकार की जो अहार है बच्चों को दे सकते हैं उसके बाद है चोथा नमर में सीसु को परियाप्त उपड़ी अहार देने के साथ साथ अस्तान पान भी जारी रखे और महतोपूर्ण है जैसे क यहां पर उम्र के अनुसार उपड़ी अहार बढ़ाना भी जरूरी है जैसे कि जैसे जैसे बच्चे का उम्र बढ़ रहा है उस हिसाब से बच्चे का जो अहार है उसमें बरहुतरी करनी चाहिए तो किस उम्र के बच्चे को किस परकार से उसमें बरहुतरी करें यहां जैस उस बच्चे को खिलाना चाहिए उसके बाद 9 से 11 माह का जब सिसु हो जाता है तो उसको दिन भर में 3 से 4 बार खिलाना इस्टार करें और कम से कम 3 कटोरी पूरे दिन में ये जो पॉस्ट्री का हार वाली जो हमने आपको सारी चीजे बताई उसको खिलाने की सुरुवात करें उसके बाद यहाँ पे जो 12 से 23 माह के बच्चे हो जाते हैं तो उनके लिए यह आहार बढ़ा कर 4 से 6 कटोरी कर देना है जैसे जैसे जो बच्चों की उम्र बरती है उस हिसाब से बच्चों के आहार में भी बढ़ोत्री करनी चाहिए तो इस परकार के जो संदेश है आप ल अनपरासन दिवस की महत्तवक के बारे में आप लोग को समझ में आ गया होगा वीडियो आप सभी आगन बारी बहनों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और आप लोग का जो